चलिए बच्चों देखिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न संख्या 29। प्रश्न संख्या 29 यानी कि देखो एक वर्ड प्रॉब्लम दे रखी है, यानी कि हमें एक शब्दायिक एक समस्या दे रखी है शब्दों के रूप में, इस समस्या का हमें हल निकालना है। तो एक देखो यही चीजें हैं, इन्हीं में हमेशा बच्चे फंसते हैं और नहीं कर पाते प्रश्नों को, इनसे बहुत डर लगता है सब बच्चों को, ठीक है। लेकिन हम इस प्रश्न को ऐसे समझाएँगे कि फिर आपके बाद ऐसे प्रश्न आपको बिल्कुल डर नहीं लगेंगे। देखो मेजर जो समस्या होती है वर्ड प्रॉब्लम की, वो क्या होती है कि हम उस फॉर्म में उसको क्रिएट नहीं कर पाते, यानी उस इक्वेशन में नहीं समझ पाते जिससे हमारा आंसर मिले, है ना। समस्या मेन यही है और कोई समस्या नहीं है। देखो प्रश्न पढ़ना शुरू करते हैं और धीरे धीरे फिर हम समझाएँगे। किसी खेल के मैदान के चारों ओर एक वृत्ताकार पथ है, मतलब एक मैदान है गोल, ठीक है। देखो हमने एक ये मैदान बना दिया, मान लो ये तो हमारा गोल मैदान हो गया, ठीक है भाई, ये हमारा क्या होगा, गोल मैदान हो गया। अब इसके चारों ओर, इसके चारों ओर क्या है, एक हुआ, इसको बदल देते हैं कलर और फिर इसको फिर से एक बार उठाते हैं, कलर बदल देते हैं। देखो समझाने के लिए मैं थोड़ा सा अच्छा बना रहा हूँ इसको ताकि आपको समझ आए, ठीक है। चलो देखो बेसिकली क्या था, ये तो गोल हमारा मैदान है, यहाँ पे मान लो ये कैसा भी कोई एक मैदान है जहाँ पे मैच हो रहा है या जो भी है, ठीक। इसके चारों ओर, मैदान के चारों ओर क्या है, एक पथ बना हुआ है, एक रास्ता बना हुआ है ये चारों ओर, ठीक है, यहाँ पे रास्ता है। इसके चारों ओर वो क्या कर रहे हैं, घूम रहे हैं, यानी चक्कर लगा रहे हैं। इसके चारों ओर राउंड है, इसके चारों ओर क्या कर रहे हैं, चक्कर लगा रहे हैं। अब जब चक्कर लगा रहे हैं, अब देखो कौन दो चक्कर लगा रहे हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। एक पथ बना दिया, एक बीच में ग्राउंड बना दिया, वृत्ताकार पथ है। इस मैदान का एक चक्कर लगाने में सोनिया को 18 मिनट लगते हैं। सोनिया को 18 मिनट लगते हैं। देखो सोनिया एक मैदान का एक चक्कर लगाने में 18 मिनट लगाती है, ठीक है, 18 मिनट लगते हैं इसको। अच्छा, जबकि इसी मैदान का एक चक्कर लगाने में रवि को 12 मिनट लगते हैं। तो किसको, रवि को 12 मिनट लगते हैं। कितने, बारह मिनट लगते हैं एक चक्कर लगाने में। ठीक, मान लीजिए वे दोनों एक ही स्थान से एक स्थान और एक ही समय पर चलना प्रारंभ करते हैं। मान लिया हमने कि वो इस मैदान के एक ही स्थान से एक ही समय पर चलना प्रारंभ करते हैं, पर चलना प्रारंभ कर, करके एक ही दिशा में चलते हैं, मतलब एक ही समय पर एक ही स्थान से एक ही दिशा में चलना शुरू करते हैं। कितने समय बाद वे पुनः प्रारंभिक स्थान पर मिलेंगे? अब बताइए कि वो कितने समय बाद दोबारा उसी स्थान पर मिलेंगे। देखो अब इसको बहुत समझना ध्यान से। मान लो हमने हमारा ये बिंदु है जहाँ से उन्होंने स्टार्टिंग किया चलना, ये वो बिंदु है, ठीक है, ये हमारा वो बिंदु है, ठीक है। दोनों इस साइड जा रहे हैं, दोनों क्या जा रहे हैं, इस साइड जा रहे हैं, ऐसे ऐसे घूम रहे हैं दोनों, है ना, हमारा इस साइड दोनों ही घूम रहे हैं इस वे में, मान लिया हमने, ठीक है। तो अब दोनों ने मान लो ये हो गई हमारी, देखो ये तो हो गई भाई हमारी सोनिया, ठीक है, और ये हो गया हमारा रवि, ये हो गया हमारा देखो रवि। दोनों ने क्या करते हैं, दोनों घूमना स्टार्ट करते हैं, दोनों घूमना, देखो समझ लो पहले फिर आसानी से। देखो क्वेश्चन तो बहुत छोटा है, मैं एक मिनट में क्वेश्चन करा सकता हूँ, लेकिन वर्ड प्रॉब्लम तब तक नहीं होती है समस्या दूर जब तक आप ये चीज सिचुएशन को नहीं समझ पाते हैं। देखो क्या कह रहा है कि ये घूमना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखो रवि को इसी स्थान से जाने में और इसी स्थान पे आने में 12 मिनट लगते हैं, जबकि सोनिया को, ये सोनिया है और ये रवि है, समझना, तो रवि को इसी स्थान से जाने में यहाँ पे दोबारा कंप्लीट करने में 12 मिनट लगते हैं और सोनिया को इस स्थान पे आने में दोबारा 18 मिनट लगते हैं, ठीक है। यही बात दे रखी है हमें। चलो अब मान लो देखो इन्होंने एक चक्कर लगाना शुरू किया तो रवि तो 12 मिनट में पहुँच गया, ठीक है। जब सोनिया यहाँ आई तो रवि समथिंग यहाँ पहुँच गया होगा कहीं। रवि कहाँ पहुँच गया, यहाँ। मतलब उन्हें कब देखना है कि हम दोबारा उसी स्थान पे मिलेंगे, वो समय निकालना है, वो समय निकालना है जब हम दोबारा स्थान पे मिलेंगे। तो देखो एक चक्कर में जब दोनों ने एक चक्कर लगाया तो जब सोनिया यहाँ दोबारा पहुँची तो रवि यहाँ पहुँच गया। अब दोबारा चक्कर लगाया, जब दोबारा, समझना इस चीज को, देखो रवि कहाँ है, यहाँ पर है। जब दोबारा उन्होंने चक्कर लगाना शुरू किया, जब दोबारा चक्कर मतलब वो तो निकल चुका आगे, उन्हें क्या देखना है कि हम इसी स्थान पर इसी जगह पे दोबारा कब मिलेंगे, ये देखते हैं। घूमते रहो, बस घूमते रहो जब तक कि इसी स्थान पे हम दोबारा ना पुनः ना मिले। तो ये यहाँ पहुँच गया। जब दूसरा चक्कर सोनिया ने अपना स्टार्ट किया तो रवि तो बहुत पहले यहाँ पहुँच गया। अगली बार रवि कहाँ पहुँच गया होगा, यहाँ।
ठीक है, जब सोनिया पहुँची होगी यहाँ, मतलब सोनिया का सेकंड राउंड जब यहाँ कंप्लीट हुआ तो रवि यहाँ था। रवि कहाँ था? यहाँ। ये देखो फर्स्ट राउंड पे, ये पहले राउंड पे, ये दूसरे राउंड पे, ठीक है, ये दूसरे राउंड पे हो गया। और जब इसने तीसरा राउंड कंप्लीट किया, जब इन्होंने तीसरा राउंड यानी सोनिया ने, देखो सोनिया को अठारह दूनी छत्तीस, सोनिया ने दो राउंड कंप्लीट किए और उतनी ही देर में जब दूसरा राउंड इसने कंप्लीट किया, रवि दोबारा यहाँ पहुँच गया, ठीक है। जब दूसरा राउंड उसका कंप्लीट हुआ, जब दूसरा राउंड कंप्लीट हुआ तो रवि यहाँ पहुँच गया फिर से पुनः। तो कहने का मतलब देखो क्या हुआ इस सिचुएशन में, इस सिचुएशन में ये हुआ कि जितने समय में जब ये दोबारा यहाँ पे मिले उतने समय में सोनिया लगा चुकी थी दो चक्कर और रवि ने लगा लिया उसी समय में तीन चक्कर, ठीक है। उतने समय में जब ये दोबारा यहीं इस स्थिति में आके मिले, ठीक है, इस स्थिति पे आके दोबारा जब मिले, ठीक है, जब इसने दोबारा घूमी, ठीक है, दो चक्कर लगाए इसने, रवि ने लगा चुका तीन चक्कर। चलो अब देखो, समझो इसको, समझो यहाँ पे इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए हमें लासा निकालना पड़ेगा। लासा, लासा कैसे, देखो लासा तो आपको पता ही है, क्या कर दो, अभाज्य गुणनखंड कर दो अठारह के और बारह के, दो से नौ बार, तीन से तीन से तीन से एक बार कट गया, दो से छः, दो से तीन और तीन से एक, ठीक। अब लासा निकालेंगे, क्या निकालेंगे भैया, लासा मतलब कि एलसीएम, एलसीएम निकाल दो दोनों का। एलसीएम देखोगे आप किसका, आपका दो गुना एलसीएम क्या होगा, एलसीएम ने क्या बताया एलसीएम के लिए, देखो दोनों को लिख लो पहले तो, अट्ठारह का आ गया दो गुना तीन की पावर दो और इसका आ गया बारह का दो की पावर दो गुना तीन। मैंने क्या बोला, सभी अभाज्य संख्याएँ ले लेते हैं बद अधिकतम घात के साथ, जितनी अधिकतम घात है उसके साथ ले लो सबको, ठीक है। तो दो की घात दो कितना हो गया चार, और तीन की घात तीन हो गया नौ, तो नौ चौक छत्तीस, यानी कितना हो गया छत्तीस। तो छत्तीस मिनट्स, ठीक है, छत्तीस मिनट्स बाद यानी थर्टी सिक्स मिनट्स बाद, ठीक है, ये दोनों पुनः उस स्थान पर मिलेंगे। कितने कितने मिनट बाद मिलेंगे, छत्तीस मिनट बाद। देखो अट्ठारह मिनट एक बार में लगे, अट्ठारह दूनी छत्तीस दो बार में लगे इसको। लेकिन उसी समय में रवि, जब रवि इसके अठारह मिनट हुए, रवि समझो एक चक्कर लगा के लगभग आधा रास्ता और तय कर चुका होगा, यहाँ पहुँच गया होगा, ठीक है। दूसरे में समझना इस चीज को, देखो यहाँ पे अगर मैं इसको हटाऊं अभी के लिए, ठीक, तो जब इस ये इस इसने एक जब चक्कर पूरा किया तो रवि ने समझो कि डेढ़ चक्कर पूरा कर लिया, सोनिया ने जब एक चक्कर पूरा किया, और फिर जब सोनिया ने दूसरा चक्कर पूरा किया तो रवि पुनः दोबारा वहाँ पहुँच गया, दोबारा वहाँ पहुँच गया। और कितना समय लगा इस समय में, मतलब सोनिया का जो टोटल समय लगा 36 मिनट लगा, मतलब 36 मिनट बाद ये दोनों उस स्थान पे मिले। ठीक है, उसी स्थान पे देखो रास्ते में तो जरूर मिले होंगे, उसने क्रॉस किया होगा, उसने क्रॉस किया होगा, लेकिन उन्होंने क्या डिसाइड किया, उन्होंने डिसाइड किया हम उसी स्थान पे दोबारा कब मिलेंगे, वहीं रुकेंगे। ठीक है, वहीं रुकेंगे। तो इसके लिए आपने क्या निकालना पड़ेगा, एलसीएम निकालना पड़ेगा। एलसीएम से आपको पता चल जाएगा। और अगर यहाँ पे देखो अब ये भी निकाल सकते हो कि दोनों इसके चक्कर कितने हुए, उसके चक्कर कितने हुए, दोनों से डिवाइड कर दो, 18 से डिवाइड कर दो तो इसने दो चक्कर लगाए, सोनिया ने कितने चक्कर लगाए, सोनिया ने लगाए दो चक्कर, सोनिया दो चक्कर और रवि, रवि ने लगाए भाई तीन चक्कर। ठीक है, भाग कर दो, वो हमारे राउंड निकल आएँगे। राउंड अगर पूछ लेता क्वेश्चन में, राउंड भी पूछ ले तो भी आप कर सकते हो इस काम को। ठीक है, कि कितने चक्कर उसने लगा, रवि ने लगाए, कितने चक्कर सोनिया ने लगाए, ये भी बताइए साथ के साथ, तो ये भी बता सकते हैं। तो आप अब क्या लिख देंगे, सोनिया व रवि पुनः उसी स्थान पर 36 मिनट बाद दोबारा मिले। ठीक है, समझ में आया ना पूरा प्रश्न क्या था एग्जैक्ट, है ना। तो ऐसे ही पहले तो समझेंगे और फिर आंसर करेंगे। तो ऑप्शन अगर हम देखें तो ऑप्शन नंबर बी हमारा, सी, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर होगा इस प्रश्न के लिए।